गुरुवार के दिन बृहस्पति देव की पूजा का विशेष महत्व है। इस दिन कुछ विशेष उपाय करने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं, जिससे सुख, शांति और धन बना रहता है। कुंडली में गुरु की स्थिति कमजोर होने पर आपकी करियर में तरक्की रुक जाती है और आपको दरिद्रता का सामना करना पड़ता है। बृहस्पतिवार को कुछ विशेष उपाय करने से गुरु की दशा में सुधार होने लगता है और आप फिर से तरक्की की राह पर आ जाते हैं। आइए जानते हैं क्या है ये उपाय। पहला उपाय, गुरुवार को घी का दीपक जलाएं। गुरुवार को जल्दी उठकर सूर्य देवता को जल चढ़ाएं। उसके बाद अपने घर के मंदिर में भगवान विष्णु का पूजन करके उनके सामने घी का दीपक जलाकर रखें। और अच्छा होगा यदि आप कलावे की बाती से ये दीपक जलाएं और उसमें थोड़ा सा केसर भी डालें। इससे भगवान विष्णु आपसे प्रसन्न होकर आपको सुखी और संपन्न बनाएंगे। नंबर दो, विष्णु चालीसा या विष्णु नाम स्तोत्र का पाठ करें। गुरुवार के दिन विष्णु चालीसा या विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करने से भगवान प्रसन्न होते हैं और आप तरक्की के मार्ग पर चलते हैं। कुश के आसन पर बैठकर विष्णु चालीसा या फिर विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। पाठ पूरा होने के बाद भगवान को किसी पीले मिष्ठान का भोग जरूर लगाएं। नंबर तीन, गुरुवार को पीले फलों का करें दान। शास्त्रों में बताया गया है कि गुरुवार को फलों का दान करने से आपकी कुंडली में शुभ योग बनता है और गुरु की स्थिति मजबूत होती है। खासतौर पर गुरुवार को पीले फलों का दान करने से बृहस्पति देवता की अतिरिक्त कृपा बनती है। आप जरूरतमंद लोगों को फलों का दान अवश्य करें। अस्पताल में जाकर मरीजों के बीच में भी आप फल बांट सकते हैं। ऐसा करने से आपको बहुत पुण्य मिलेगा। नंबर चार, गुरुवार को दूध केसर का उपाय। गुरुवार के दिन किसी भी तरह से केसर का प्रयोग आपकी गृह स्थिति को बेहतर बना सकता है। गुरुवार की रात को दूध में केसर डालकर उसका उपयोग करें। इसके अलावा आप चाहें तो दूध और केसर की खीर बनाकर पहले भगवान विष्णु को भोग लगाएं और फिर पूरे परिवार के साथ मिलकर खाएं। यह उपाय आपके घर के लोगों के बीच प्रेम बढ़ाएगा और आपको सुखी और समृद्ध बनाएगा। नंबर पाँच, गुरुवार को जरूर लें गुरु का आशीर्वाद। मान्यता है कि गुरुवार का दिन गुरु को समर्पित है। यदि आपके कोई आध्यात्मिक गुरु हैं तो इस दिन उनसे मिलकर या फोन पर बात करके उनका आशीर्वाद जरूर लें। ऐसा करने से जीवन में तरक्की और अनुशासन आता है। ये पांच उपाय गुरु ग्रह को मजबूत करने में बहुत ही कारगर हैं। जरूर ट्राई करें ये उपाय और वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में जय श्री कृष्णा अवश्य लिखेगा।